हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मेरी ईश्वर से कामना है आप सभी हमेशा स्वस्थ रहें और अपने अपने क्षेत्र में आगे बढ़ते रहें, अपनी लाइफ में वैल्यू ऐड करें और दूसरों की भी लाइफ में वैल्यू ऐड करने की आपकी अच्छी हैबिट बनी रहे। और आज स्टार्ट करते हैं DAY-17 पे डीप GRATITUDE के साथ। Thank you my sharing is caring family, all subscriber viewers, और जिन्हें भी मैं आज तक थैंक यू नहीं कह पाई हूँ और मुझे कहना चाहिए था तो उनको भी thank you, thank you, thank you. तो आज की प्रैक्टिस कैसी चल रही है आप लोगों की? मेरी तो बहुत अच्छी चल रही है और मैं रेगुलर वीडियो डाल पा रही हूँ, नहीं तो बीच में मिस हो जाता था। अब ये 21 डेज़ का किए हैं तो इसमें अभी तक तो मैं रेगुलर हूँ, कर पा रही हूँ, इसके लिए भी एक और बार थैंक यू। तो आज मैं GRATITUDE शो करना चाहती हूँ अपने सारे ग्रह को, जितने भी हमारे नौ ग्रह होते हैं वो आप लोगों को पता ही होगा। हमारे सारे ग्रह नच ग्रह को मैं करना चाहती हूँ कि वो हमारे हमको जो भी अच्छा कर्म दिए हैं, बुरा फल भुगतने के लिए दिए हैं। बोलते हैं कि ये हमारा ये ग्रह ऐसा हो जाता है, वैसा हो जाता है, जो भी हो, हर ग्रह का अपना अपना एक वर्क है, वो अपना अपना काम करवाते हैं हमसे भी और अपना भी उनका जो काम है वो करते हैं। तो अभी तक जो भी जिस ग्रह का जो भी मुझ पे प्रभाव या दुष्प्रभाव जो भी रहा है, उससे कुछ ना कुछ तो सीखने को ही मिलता है। कहते हैं शनि ग्रह जैसे कि बहुत क्रूर देवता है, ये है वो है, उनके आने से कष्ट आ जाता है, तो कष्ट भी तो हमको कुछ ना कुछ सिखा के जाता है और स्ट्रांग बनाने के लिए आता है। कई बार हमें अहम बहुत ज़्यादा हो जाता है तो उसको भी, अहम को भी पता चलना चाहिए हमको कि हम अहंकारी हो गए हैं, इसके लिए कुछ ना कुछ पनिशमेंट मिलती है। देखा जाए उनको न्याय के देवता भी कहा गया है, तो न्याय भी ज़रूरी है। तो इसीलिए आज हम इस करेंगे GRATITUDE शो, कृतज्ञता अपने नवग्रह के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। थैंक यू मेरे सारे ग्रह, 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 Thank you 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 thank you thank you thank you मेरे सारे ग्रह। जो भी आपने मुझे अच्छे बुरे जो भी एक्सपीरियंस दिए, उससे मैंने जो कुछ भी सीखा और समझा है कि क्या चीज़ करना चाहिए, क्या चीज़ नहीं करना चाहिए, इन सब चीज़ को सिखाने के लिए, टीचिंग के लिए। Thank you thank you thank you. तो यहीं पे समाप्त होती है आज की प्रैक्टिस। कल मिलेंगे नई प्रैक्टिस के साथ। तब तक के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और जितने ज़्यादा लोगों को हो सके शेयर करें। Bye bye.